नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। सबसे पहले आपको रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं, हार्दिक बधाई। दोस्तों, आज का हमारा विषय है हिंदी का भाषिक स्वरूप। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे आज स्वरों की विशेषताएं और व्यंजनों का वर्गीकरण। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। दोस्तों, इससे पीछे वाली हम वीडियो में हमने देखा कि जो स्वर हैं, हमने उसके वर्गीकरण के बारे में पढ़ा कि कितने तरीके से हम स्वरों का वर्गीकरण कर सकते हैं। मेनली चार तरीके मैंने आपके सामने डिस्कस किए थे। आज हम पढ़ेंगे स्वर की विशेषताएं, कि स्वरों की क्या-क्या विशेषताएं हैं। दोस्तों, जो सबसे प्रमुख विशेषता मानी जाती है स्वर की, वो है स्वर जो है वो स्वतंत्र उच्चारित होते हैं, मतलब वो बिना किसी अन्य वर्णों की सहायता से बोले जाते हैं। जिस प्रकार व्यंजन को बोलने में स्वर की सहायता लेनी पड़ती है, स्वरों में ऐसा नहीं होता। तो ये है स्वरों की सबसे पहली विशेषता। अगर हम दूसरी विशेषता की बात करें तो स्वर कैसे हैं? स्वर होते हैं आक्षरिक। आक्षरिक का मतलब है कि जितने भी स्वर हम बोलते हैं उन्हें हम बिल्कुल वैसे ही लिखते हैं। जैसे हम अ लिखेंगे तो उसका लिखित रूप ही हमारे सामने होता है। ठीक है दोस्तों, अब आता है तीसरा अल्प प्राण। जितने भी स्वर हैं वो अल्प प्राण होते हैं, मतलब अल्प होता है कम और प्राण का मतलब होता है हमारी सांस। जिनको बोलने में कम समय लगे एक तरीके से उन्हें कहा जाता है अल्प प्राण। तो स्वर क्या हैं? सभी स्वर अल्प प्राण हैं। अगला है सघोष, या जी इन्हें कहते हैं घोष। तो सघोष का अर्थ है मतलब ऐसे वर्ण या ऐसी ध्वनियां जिनके उच्चारण करते समय हमारे प्रश्वास में क्या हो, कंपन हो, एक तरीके से घर्षण हो, उन्हें का, क्या कहा जाता है? वो सघोष या घोष ध्वनियां कहलाती हैं। और जितने भी हमारे स्वर हैं वे क्या हैं? वे सघोष हैं। तो ये थी दोस्तों स्वरों की कुछ विशेषताएं। I hope आपको ये समझ आ गई होंगी। अब हम करेंगे व्यंजन। तो सब व्यंजनों का भी हम वर्गीकरण देखेंगे। तो व्यंजन जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं वही क्या कहलाते हैं? वो व्यंजन होते हैं। जैसे कि हमने पहले कहा, स्वर जो है स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं, लेकिन व्यंजन बिना स्वरों की सहायता से नहीं बोले जाते। अगर हम बात करें हिंदी वर्णमाला की तो इसमें 33 व्यंजन हैं और इन 33 व्यंजनों के अलावा दो अतिरिक्त व्यंजन जैसे ड़ और अढ़, इन्हें क्या कहते हैं? इन्हें उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं। और चार इसमें हमारी हिंदी वर्णमाला में क्या है? ये संयुक्त व्यंजन है, क्ष, त्र, ज्ञ और श्र। तो संयुक्त व्यंजन से अभिप्राय है मतलब जो ऐसे वर्ण जो दो या दो से अधिक स्वरों और व्यंजनों की सहायता से मिलकर बन, बनते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? संयुक्त व्यंजन। जैसे देखिए क्ष है, क जमा श जमा अ, क्ष, तो इस तरीके से ये बना है, मतलब इसमें क भी है श भी है, दो इसमें व्यंजन है और एक स्वर है, तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है? संयुक्त व्यंजन। अब हम देखेंगे कि जो 33 हमारी वर्णमाला में व्यंजन है उनको हमने अलग-अलग तरीके से वर्गीकृत करना है, जैसे हमने स्वरों को वर्गीकृत किया था किसके आधार पर, मात्रा के आधार पर, और हमने स्वरों का वर्गीकरण किया था उच्चारण के आधार पर। ऐसे दो तीन तरीके और थे जिनके आधार पर हमने क्या किया है, स्वरों का वर्गीकरण किया है। ठीक वैसे ही हम जो व्यंजन है उनका वर्गीकरण भी करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं उच्चारण के आधार पर और उसके बाद प्रयत्न के आधार पर। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं उच्चारण के आधार पर। अगर हम उच्चारण के आधार पर व्यंजनों के वर्गीकरण की बात करें दोस्तों, तो सबसे पहले तो हमें उच्चारण स्थानों को बताना चाहिए। तो उच्चारण मतलब ऐसे स्थान या ऐसे वर्ण जो किसी पर्टिकुलर मुंह के किसी भाग से बोले जाते हैं, जैसे कंठ मतलब गला, है ना, मतलब ऐसे वर्ण जो हमारे गले से बोले जाएं उन्हें क्या कहते हैं, कंठ ध्वनियां कहते हैं। और व्यंजनों में कौन कौन से ऐसे वर्ण आते हैं जो कंठ हैं, देखिए इसमें है कंठ आता है कवर्ग प्लस ह। तो कवर्ग में जो हमारी पांच ध्वनियां आती हैं क, ख, ग, घ, ण, तो ये जो पांच ध्वनियां हैं और इनके साथ ह वर्ण जो ये व्यंजन है इनका उच्चारण स्थान क्या है, कंठ है। तो इसलिए इनको कंठ ध्वनियां भी कहा जाता है। ठीक इसी तरीके से जो दूसरा हमारा उच्चारण स्थान है देखिए वो है तालु, जिसको तालव्य ध्वनियां कहते हैं। तो तालव्य ध्वनियों के अंतर्गत आती हैं देखिए चवर्ग। तो चवर्ग में जो हमारे पांच वर्ण आते हैं च, छ, ज, झ, ण, तो ये जो चार हैं देखिए इनके साथ दो और व्यंजन जुड़ जाते हैं य और श। तो जो य है और श है ये हैं हमारे, य आता है अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत और श आता है हमारा ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत। तो इनका जो उच्चारण स्थान है वो क्या है, तालु है, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, तालव्य ध्वनियां। ठीक है दोस्तों, अब हम आगे पढ़ेंगे। अगला जो उच्चारण स्थान है वो है मूर्धा। तो मूर्धा के अंतर्गत देखिए कौन कौन से आते हैं, ट वर्ग। जो ट वर्ग के में आने वाले जो वर्ण हैं उनका उच्चारण स्थान क्या हो जाता है, मूर्धा हो जाता है। और इनमें साथ में जुड़ जाता है षटकोण वाला श। तो ट वर्ग में आते हैं ट, ठ, ड, ढ और न, ठीक है, और साथ ही साथ इसमें आ जाएगा षटकोण वाला श। तो इनका उच्चारण स्थान क्या है, मूर्धा है। अब अगला जो उच्चारण स्थान है देखिए वो है दंत। तो दंत के अंतर्गत आते हैं त वर्ग के चार वर्ण, त, थ, द, ध। तो ये जो चार वर्ण हैं इनका उच्चारण स्थान क्या है, दंत है। ठीक है, मतलब कि हमारी जीभा क्या करती है, दांतों को स्पर्श करती है। ठीक है, अगला है देखिए ओष्ठ, मतलब ऐसे व्यंजन या ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण ओष्ठों से होता हो, है ना, जैसे हम मतलब जिनके उच्चारण करते समय हमारे ओंठों में क्या हो, हलचल हो। जैसे पवर्ग, पवर्ग में देखिए जितने भी व्यंजन और जितने भी वर्ण मतलब हैं पवर्ग के अंतर्गत, उन सब का उच्चारण स्थान क्या है, ओष्ठ है।
तो एक बार इनको उच्चारित करके देखते हैं, प, फ, ब, भ, म। तो सब के सब के उच्चारण करते वक्त क्या हो रहा है कि हमारी, हमारे जो ओष्ठ हैं वो आपस में क्या है, टकरा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अगला जो देखिए, अगला है वत्स्य। तो वत्स्य का मतलब होता है जो हमारे दांतों की जड़ें हैं वहां के स्थान को क्या कहा जाता है, वत्स्य कहा जाता है। तो इसमें देखिए कौन कौन सी ध्वनि आती हैं, चार इसमें व्यंजन आते हैं हमारे, न, स, र, ल। तो जब हम इनका उच्चारित करते हैं तो हमारी जीवा जो है कहाँ पर टच होती है, वत्स्य के आसपास, मतलब दांतों की जड़ों के आसपास स्पर्श करती है। तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है, वत्स्य ध्वनियां। अंतिम जो है वो है दंतोष्ठ्य, मतलब जहां पर दांत और ओंठ दोनों क्या है, प्रतिक्रिया करते हैं। तो इसके अंतर्गत आती हैं आपकी दो ध्वनियां, वो और फ। तो ये थे दोस्तों उच्चारण के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। अब हम देख लेते हैं प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। अगर हम प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों के वर्गीकरण की बात करें दोस्तों, तो इसमें दो तरीके आते हैं या दो प्रकार हैं इसके। जो पहला है वो है आभ्यंतर प्रयत्न और दूसरा है बाह्य प्रयत्न। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि कई बार एग्जाम में इस तरीके से पूछा जाता है कि प्रयत्न के आधार पर वर्णों का वर्गीकरण कितने तरीके से होता है। तो ये दो तरीके हैं, आभ्यंतर और बाह्य प्रयत्न। और कई बार आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर भी पूछ लिया जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम करते हैं आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। तो इसमें देखिए सबसे पहले आता है आपका स्पर्श व्यंजन। स्पर्श का मतलब होता है किसी चीज को छूना, मतलब ऐसे व्यंजन या ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करते समय हमारी जीवा मुंह के किसी न किसी भाग को स्पर्श करे, तो उन्हें क्या कहा जाता है, स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। अब प्रश्न ये उठता है कि स्पर्श व्यंजन कौन-कौन से हैं। ठीक है, स्पर्श व्यंजन होते हैं क से लेकर के म तक के जितने भी वर्ण हैं वो क्या हैं, वो स्पर्श व्यंजन है। और जो स्पर्श व्यंजन के अंतिम जो पंचम वर्ण होते हैं देखिए प्रत्येक वर्ग के, तो हिंदी वर्णमाला में हमने बोला कि पांच वर्ग हैं, तो ये पांच वर्ग कहां पर खत्म होते हैं, म पर खत्म होते हैं और क से शुरू होते हैं। तो जो इनका अंतिम वर्ग के अंतिम वर्ण है देखिए वो अनुनासिक, जो आगे आप देख रहे हैं लाल से लिखा हुआ अनुनासिक, इसके नीचे जो ध्वनियां हैं ये क्या है, ये नासिक के ध्वनियां हैं। देखिए क ख ग घ न, तो ये न पहला हो गया, उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, इस तरीके से सारे के सारे जो ये चार पांच न न न म है, तो ये क्या है, ये नासिक ध्वनियां हैं। ठीक है, तो ये भी किसके अंतर्गत आती हैं, ये आती हैं स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ का मतलब है जिन व्यंजनों का या वर्णों का उच्चारण कहाँ से होता है, अंतः का मतलब होता है अंदर से, मतलब एक तरीके से ऐसा लगता है कि बहुत ही अंदर से आवाज आ रही है। उच्चारित करके देखते हैं, य, र, ल और व। तो मतलब देखिए जब हम इनका उच्चारण कर रहे हैं तो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि आवाज जो है बहुत अंदर से आ रही है, एक तरीके से पेट से आ रही है। ठीक है, तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है, अंतस्थ व्यंजन। कई बार परीक्षा में इस तरीके से पूछ लिया जाता है, आपके पास चार पांच वर्ण दिए होंगे, फिर आपने उनमें से देखना है कि कौन सा अंतस्थ है, कौन सा ऊष्म है और कौन सा स्पर्श और कौन सा नासिक्य है। तो इसलिए इनकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। इसको आप अच्छे से देख लें और I hope आप समझ रहे होंगे इन चीज़ों को जो मैं आपको बता रहा हूँ। बहुत ही सरल और बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें हैं और कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। आप हिंदी से संबंधित कोई भी एग्जाम दे देंगे। दोस्तों अगला जो आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर इसका वर्गीकरण है देखिए वो है ऊष्म व्यंजन। तो ऊष्म व्यंजन ऐसे व्यंजन जिनका उच्चारण करते समय हमारे मुंह से क्या निकले, ऊष्मा निकले। ऊष्मा मतलब गर्मी एक तरीके से निकले, ठीक है। तो इसके अंतर्गत चार वर्ण आते हैं। देखिए सबसे पहले है श, शलगम वाला, उसके बाद श षटकोण वाला, फिर स और ह। तो ये जो व्यंजन हैं इन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें ऊष्म व्यंजन कहा जाता है। नीचे देखिए दोस्तों कि इसमें कह रहे हैं कि य और व क्या हैं, अर्धस्वर हैं। तो हालांकि अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं य और व, लेकिन ये आधे स्वर भी माने जाते हैं। आधे स्वर मतलब कि इनको उच्चारित करते वक्त ना तो हमारी जीवा कहीं पर स्पर्श होती है, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, अर्धस्वर कहा जाता है। अगला है ल, जो है वो क्या है, अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आता है, लेकिन उसको अगर पार्श्विक व्यंजन कहेंगे तब भी वो क्या है, वो ठीक होगा। इसलिए ल क्या है, पार्श्विक व्यंजन। तो व्यंज हो गया यहाँ पर, आप इसको ठीक कर लीजिएगा, ये व्यंजन है, ठीक है। और जो र है वो है प्रकंपित व्यंजन। तो प्रकंपित का मतलब जब हम र बोलते हैं तो हम हमारे मुंह में ऐसा लगता है जैसे कंपन हो रही हो, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है, प्रकंपित व्यंजन, या फिर र को एक अन्य नाम दिया जाता है, वो है लुंठित, ठीक है। क्या कहते हैं इसको, लुंठित, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। अब हम देख लेते हैं बाह्य प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण, ठीक है। तो इसमें जो पहली चीज है देखिए वो आता है अघोष व्यंजन। तो दोस्तों जो अघोष व्यंजन होते हैं देखिए वो क्या होते हैं, मतलब कि ऐसी ध्वनियां या ऐसे व्यंजन जिनके उच्चारण के समय स्वर यंत्र में कंपन बिल्कुल भी नहीं होती, ठीक है। मतलब ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण करने से हमारे मुंह में या हमारे स्वर तंत्रियां जो हैं उनमें कंपन ना हो, तो वो क्या कहलाते हैं, वो कहलाती हैं अघोष ध्वनियां या अघोष व्यंजन, ठीक है। अ से याद रखना आपने, अघोष नहीं होने वाला, नकारात्मकता है ना, अ से नकारात्मकता मतलब कि वहां पर घर्षण नहीं है। तो ये कह रहा है कि वर्ग का जो पहला और दूसरा वर्ण है वही क्या है, वही अघोष ध्वनि है। तो पहला और दूसरा देखिए, जैसे हम पांच वर्ग वर्गों की बात कर रहे हैं तो क वर्ग अगर हम लेते हैं मान लीजिए, तो क और ख ये क्या है, ये दो वर्ण हैं पहले और दूसरे, तो ये क्या है, ये अघोष हैं। ठीक है, क्लियर है। ठीक वैसे ही जितने भी क च ट त प ये पांच हमारे वर्ग हैं, इसके जो पहले के दो दो वर्ण होंगे, ठीक है, प्रत्येक वर्ग के, वही क्या है, वही अघोष ध्वनियां हैं। दूसरा आता है घोष, और घोष ध्वनियों को अन्य नाम दिया जाता है सघोष, मतलब जिसमें घर्षण हो, जिनका उच्चारण करते समय मतलब ऐसा प्रतीत हो कि उसमें क्या है, स्वरतंत्रियों में घर्षण हो रहा हो, इसलिए उनको क्या कहा जाता है, सघोष ध्वनियां कहा जाता है। तो पहले थी पहली की दो, इसमें आ जाती है अंतिम के जो तीन वर्ण हैं वर्ग के, वही किसके अंतर्गत आते हैं, सघोष ध्वनि के अंतर्गत आते हैं। क्लियर है दोस्तों। अब हम पढ़ेंगे अल्प प्राण। तो बाह्य प्रयत्न के आधार पर जो तीसरा इसका वर्गीकरण हम करते हैं वो है अल्प प्राण। तो अल्प प्राण मतलब कम प्राण लगे, सांस लगे, कम समय लगे, कम मात्रा लगे जिन वर्णों का उच्चारण करने में, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, अल्प प्राण। देखिए इसमें कौन कौन से आते हैं, पहला, तीसरा और पांचवां वर्ण। मतलब क, क के बाद ख को हम छोड़ देंगे, ख में थोड़ा सा ज्यादा समय लग रहा है इसलिए हम उसको महाप्राण के अंतर्गत रखते हैं। ठीक है, तो क, ग और न, ये जो तीन हैं देखिए, ठीक वैसे ही प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवां जो वर्ण होगा वो क्या होगा, अल्प प्राण होगा। क्लियर है दोस्तों। अब अगला जो है वो है महाप्राण। तो महाप्राण होते हैं ठीक उसके उल्टे, जो बीच के दो बच गए, जैसे क के बाद एक ख है वो दूसरा है, और ग के बाद जो तीसरा है घ, वो क्या है, वो चौथा है। तो इसलिए उनको क्या कहा जाता है, महाप्राण कहा जाता है। क्लियर है दोस्तों। तो ये थे बाह्य प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण। अब यहां पर एक चार्ट देख रहे हैं, इसमें आप अच्छे से समझ जाएंगे। इसमें पूरे के पूरे उच्चारण स्थान भी हैं जो आप लाल कलर से देख रहे हैं लिखा हुआ है, जैसे कंठ, तालु, मूर्धा, दंत और ओष्ठ। ये जो हैं ये उच्चारण स्थान हैं। आगे आप अघोष की जो पहले की दो पंक्तियों में देख रहे होंगे उसमें अघोष लिखा है, और आगे के जो तीन कॉलम बने हैं उसमें सघोष है। मतलब कि पहले के जो दो वर्ण आते हैं वर्ग के, प्रत्येक वर्ग के दो वर्ण क्या हैं, अघोष हैं, और लास्ट के तीन क्या हैं, सघोष हैं। ठीक वैसे ही देखिए नीचे अल्प प्राण, अ और प्र का मतलब है अल्प प्राण महाप्राण। तो अल्प प्राण जो पहला है और तीसरा है और पंचम वर्ण जिसको नासिक्य भी कहते हैं, ठीक है। और आगे देखिए आप ऊष्म, इसमें हम मैंने ह को पहले लिख दिया है क्योंकि ह का जो उच्चारण स्थान है वो कंठ है, इसलिए इसको पहले लिखा है। नीचे देखिए श, श और स, तो साथ ही साथ पूरे के पूरे हमारे इसमें क्या है, कंप्लीट हैं। तो ये हो गया दोस्तों आपका व्यंजनों का वर्गीकरण। अब हम देख लेते हैं व्यंजनों के उच्चारण स्थान का सबसे सरल तरीका, या फिर स्वर भी इसमें आते हैं कि स्वरों और व्यंजनों का जो उच्चारण स्थान है उन्हें हम अच्छे से याद कैसे कर सकते हैं। एक फॉर्मूला जैसा है जो मैंने अपनाया है, आप इसको भी याद कर सकते हैं। अगर आपको ये याद हो गया तो आप कोई भी एग्जाम में उच्चारण स्थान से संबंधित कोई भी प्रश्न इजीली कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं पहला, ये कहता है कि अकुह विसर्गा नाम कंठ। देखिए आपने एक को समझना है, अगर आप इस एक को समझ गए तो आप पांचों के पांचों को बहुत ही अच्छे से समझ जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखिए अ से मतलब है अ और आ, कु से हम लेंगे मतलब कवर्ग, और ह से मतलब ह और विसर्गें जो आह में लगती है, अंग और आह। तो ये जो वर्ण आते हैं देखिए, इन सब का सब उच्चारण स्थान क्या है, इन सब का, इनका उच्चारण स्थान है कंठ। क्लियर है? चाहे तो आप पीछे वाले जो हमारा चार्ट था उसके साथ इसको मैच कर सकते हैं। ठीक है, देखिए एक बार फिर से समझा लेता हूं। अकुह विसर्गा नाम कंठ, अ से अभिप्राय अ और आ से है, कु से कवर्ग है, कवर्ग के अंतर्गत जितनी भी पांच ध्वनियां आती हैं, और ह से मतलब ह ही हमने लिख भी दिया है, और आह जो है वो इन सब वर्णों का उच्चारण स्थान क्या है, कंठ है। क्लियर है? और कुछ एक जो ओ और औ आते हैं देखिए वो उच्चारित होते हैं कंठ और ओष्ठ से, मतलब इनके उच्चारण करते समय अ बोल देंगे तो आवाज कहां से आ रही है, गले से आ रही है। लेकिन अगर हम ओ बोल रहे हैं तो ओंठों में भी क्या हो रही है, कुछ प्रतिक्रिया हो रही है, हलचल हो रही है, इसीलिए इनका उच्चारण स्थान क्या है, कंठोष्ठ है। अगला है देखिए ईचू यशानाम तालु, तो ई से अभिप्राय है बड़ी ई और छोटी ई, चू से मतलब है चवर्ग, इसके अंतर्गत आने वाले पांच वर्ण, यशा नाम य और श, ठीक है, यशा से मतलब है य और श, तो इनका जो उच्चारण स्थान है वो क्या है, वो है तालु। अगर ऐसे ही हम तीसरे की बात करें, देखिए रीटू रशा नाम मूर्धा, तो री से हम री लेंगे, टू से हम टवर्ग लेंगे और रशा से हम र और श षटकोण वाला लेंगे। ठीक है, ऊपर श शलगम वाला था, नीचे हम श षटकोण वाला ले रहे हैं, तो इनका जो उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा, वो होगा मूर्धा। चौथा है लतु लसा नाम दंत, मतलब ल से हम ल लेंगे, तू से हम तवर्ग लेंगे, सा से हम क्या लेंगे, स को लेंगे, तो इनका उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा, दंत हो जाएगा। तवर्ग के अंतर्गत जितनी भी ध्वनियां आएंगी वो क्या है, दंत्य ध्वनियां होंगी। अंतिम है देखिए उ पूनम ओष्ठ, मतलब उ से छोटा उ और बड़ा उ दोनों, पूनम का मतलब पू जो है उसके अंतर्गत हम लेंगे पवर्ग को, प फ ब भ म। तो हमने पहले भी कहा था जिनका उच्चारण करते समय क्या है, ओंठों में प्रतिक्रिया हो रही है, वो व्यंजन क्या कहलाते हैं, वो कहलाते हैं ओष्ठ्य व्यंजन। लेकिन इसके अलावा कुछ और भी हैं, देखिए वो जो बच जाता है उसका उच्चारण स्थान क्या है, दंत और ओष्ठ। तो क्लियर है दोस्तों, ये था उच्चारण स्थान को स्मरण रखने का सबसे सरल तरीका। अगर आपको एक चीज इनमें से याद हो जाती है तो आप इन सबको अच्छे से याद कर पाएंगे, समझ पाएंगे। I hope आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। फिलहाल आज के लिए इतना।
अगली वीडियो में फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया।